अंदर चटपटे मसाले हो और बाहर से बेसन की क्रिस्पी लेयर जो इस मिर्च के पकोड़े को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाती है। इस बरसात के मौसम में आप इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा, ये आपको और आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। अगर आज की मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें। तो चलिए इसे हम बनाने की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए हमने भरवा मिर्च ली है, जिसे अच्छे से साफ़ कर लिया है और एक सूखे कपड़े से पोंछ लिया है और इस तरह से हमें इसके बीच में कट लगा देना है। मैंने यहाँ पर बीज को नहीं निकाला है क्योंकि इसके जो बीज होते हैं वो बहुत ज़्यादा तीखे नहीं होते हैं। और बाकी मिर्च को भी इसी तरह से हम नाइफ से कट लगा लेंगे। एक बर्तन लिया है जिसमें हमें चार से पाँच उबले आलू को अच्छे से मैश कर लिया है, उसको हम इसमें रख लेंगे। एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सफ़ेद नमक, बारीक कटी हुई हरी धनिया, लहसुन, अदरक, इन सभी चीज़ों को अब हम इसमें रख लेंगे। इससे जो हमारा मसाला बनेगा वो बहुत ही चटपटा बनेगा और इसका स्वाद भी बहुत अच्छा आएगा। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने मिर्च के बीज को नहीं निकाला है, इसलिए मैंने यहाँ पर पिसे मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आपको तीखा खाना पसंद है तो आप मिर्च को और बढ़ा सकते हैं। तो हमारा जो मिक्सचर है वो रेडी है। बैटर बनाने के लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम बेसन लिया है, आधा चम्मच अजवाइन, इसे हमें हाथों से अच्छे से क्रश करके डालना है ताकि इसका जो स्वाद है वो और भी अच्छा आए। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, हमने नमक पहले भी डाला है इसलिए नमक का हमें यहाँ पे कम इस्तेमाल करना है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक बार में हमें बहुत सारा पानी नहीं डालना है। यहाँ पर हमने करीब एक कप पानी का इस्तेमाल किया है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसमें कोई भी लम्स ना रहे। हमें इसका जो घोल है वो गाढ़ा ही रखना है ताकि जो हमारे मिर्च के पकौड़े हैं वो अच्छे से कोट हो सके।
तो अब हम इस मिर्च में जो मसाला बनाया है उसे हम भर लेंगे। इस तरह से हमें इसे फैला देना है और अंगूठे से अंदर की ओर प्रेस करते हुए मसालों को अच्छे से भर लेना है। अगर आप मिर्च बड़े लेंगे तो इसमें आपके जो मसाले हैं वो ज़्यादा इस्तेमाल होंगे, तो इसलिए मिर्च खरीदते समय आप इस बात का ध्यान ध्यान रखें। तो इसी तरह से हमें सारे मिर्च को भर लेना है। तो मिर्च हमारी रेडी है। चलिए अब हम इसे तलने की तैयारी कर लेते हैं। तेल को हमने पहले ही गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। अब इसे हम डंडी से पकड़कर बेसन में अच्छे से कोट कर लेंगे। इसे हमें बेसन में अच्छे से डीप कर लेना है और जो भी एक्स्ट्रा बेसन है उसे हम इस तरह से टेढ़ा कर कर गिरा देंगे और तेल की कैपेसिटी के अनुसार इसमें हम मिर्च को रख लेंगे। एक बार में हमें बहुत सारे पकौड़ों को नहीं बनाना है। यहाँ पर गैस की फ्लेम को हमें लो से मीडियम रखना है ताकि जो मिर्च है वो अंदर तक अच्छे से पक सके। जब ये एक साइड अच्छे से पक जाए तभी हम इसे दूसरी दूसरी साइड पलटेंगे। हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से तलना है। इसे तलने में कम से कम आपको सात से आठ मिनट का समय लगेगा। देखिए जो पकौड़ों का कलर है वो चेंज हो चुका है। इसे हमें एक मिनट और पकाना है। तो पकौड़े देखिए अच्छे से हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो उसमें एब्जॉर्ब हो जाए। इसी तरह से हम बाकी बचे हुए पकौड़ों को भी तेल में तल लेंगे। तो हमारा पकौड़ा तैयार है। चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक मिर्चे को काट के रखा है। देखिए अंदर तक अच्छे से पक चुका है, बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। आप इसे हरी चटनी और सॉस के साथ सर्व करें, यह आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आज की मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें। अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.